इस सरकार से नरेंद मोदी जी से उनके तमाम कैबिनेट के सदस्यों से और मीडिया और सोशल मीडिया में बैठे उनके पन्ना प्रमुखों से हमने एक बार भी किसी भी महतुपूर्ण प्रश्ण का उत्तर आते वे नहीं सुना जो सुना वो सिर्फ भाषन भाषनों का री टेलिकास्ट और भाषनों में पहले तो कुछ आश्वासन मिलते थे अब भाषनों में आश्वासन भी नहीं मिलते थे अब इतिहास की उनकी टूटी फूटी जानकारी उनसे पूछो किसानों के रिन का क्या हो रहा है तो कहते हैं नेरू जी भगत सिंग जी से मिलने क्यो नहीं गए उनसे पूछो नौकरिया कब मिलेंगी तो कहते हैं कि कॉंग्रेस ने अपने ही कुछ नेताओं के साथ 75 साल पहले ठीक नहीं किया था अरे साब दलितों पर जो हो रहा है उस पर जवाब दे दीजिए अब हमें समझ में आ रहा है कि उत्तर क्यों नहीं आ रहे जो महतुपूर्ण मंत्री हैं मोदी जी की सरकार वो रक्षा मंत्री तो बेचारी रक्षा मंत्री जी अपने विभाग के प्रती कहीं भी उनका कुछ योगदान क्यों नहीं दिखता आज समझ में आता हर हफते समझ में आता है आधे से ज्यादा वक्त तो जो हम खुलासे करते हैं प्यूज गोयल जी के लिए या जैशाह जी के उपड़ तो उनकी रक्षा करती रहती है अरे आपको देश के रक्षा के लिए रक्षा मंत्री बनाया गया था आप अपने ही कैबिनेट कुलीक्स के भरष्टाचार पर उनकी रक्षा में उतर आती हैं और बाकी आधे समय विपक्ष पर हमला बोलती हैं विपक्ष से प्रशन पूछती रक्षा मंत्री जी आपने वादा किया था और आदेश पारित किये थे रक्षा सचिव को 17 नवंबर 2017 को रक्षा भवन में प्रेस वारता के दौरान कोई छिप कर नहीं था पबलिक ली किया था सबने सुना था सबने देखा था और वो आदेश क्या था वो आदेश था कि जो रफेल 36 खरीदे थे किस कीमत पर खरीदे थे वो कीमत सार्वजनिक की जाए यह आदेश रक्षा मंत्री का रक्षा सचिव को प्रेस वारता में 17 नवंबर 2017 को किया था पांच फरवरी 2018 को इनकार कर दिया कि नहीं बताएंगे सीक्रेट है रक्षा मंत्री जी आप अभी भी हिम्मत करके प्रेस वारता करने आती हैं आपकी हिम्मत को हम दाद देते हैं आपके द्वारा दिये गए आश्वासन को आप ही ने खारिज कर दिया आपने जो आदेश पारिक किया था उसको आप ही ने खारिज कर दिया फिर भी आप सब के सामने आकर बड़ी तैश में प्रेस कॉन्फरेंस कर दिया अच्छा लगता है देखता रफैल के बारे में हमने बहुत बार आपसे चर्चा की है प्रधान मंत्री जी और रक्षा मंत्री जी उत्तर क्यों नहीं दे रहे उत्तर कब देंगे 58,000 करोड का यह जो स्कैम हुआ है रफैल के नाम का नमबर दो सार्जनिक शेत्र का उपक्रम PSU HAL बैंगलूरू में जो बेस्ट है उससे आपने 30,000 करोड का ओफसेट का व्यापार बिजनस छीन कर अपने एक ऐसे मित्र को दे दिया जिसको इस शेत्र में कोई अनुभव नहीं है जिसका अपना व्यापार डूब रहा है इसका उत्तर दीजिए फिर आईए प्रेस्वारता करने किसी और मुद्दे पर फिर हम भी सुनेंगे आपकी कोई और बाते पहले देश ये जानना चाहता है और उसकी जानकारी दीजिए टैश हमें भी है प्रोध हम भी कर सकते हैं गुस्सा हम भी दिखा सकते हैं और प्रश्ण पूछने की तो नैतिक जिम्मेदारी हमारी ही है क्योंकि हम विपक्ष में हैं ये बताया जाए रक्षा मंत्री जी जूट कौन बोल रहा है आप कहती हैं कि ऐसा ओफसेट का कोई काम किसी निजी कंपनी को दिया ही नहीं गया फ्रांस की जो कंपनी है दसो और जिस कंपनी को हिंदुस्तान में ये काम दिया गया रिलाइंस वो दोनों कुछ और कहती है आप कल एक प्रेस्वारता करियर रक्षा मंत्री जी और खुलासा कर दीजे कि वो जूट बोल रहे हैं आप सच बोल रही है प्रधान मंत्री जी के बारे में उनके सच और जूट के बारे में बाद में टिपणी करेंगे अभी तो आप अपने सच और जूट की जानकारी दीजे कौन जूट बोल रहा है रक्षामंत्री जी आप देश की रक्षामंत्री देश से जूट बोल रही है संसत पे में खड़े होकर जूट बोला या उस प्रेसवारता में जूट बोला या तसौल और रिलाइंस जूट बोल रही है जूट कौन बोल रहा है देश जानना चाहता है मार्च 2018 में हिंदुस्तान की सेना ने पार्लिमेंटरी पैनल को कहा कि हमारे पास सिर्फ और सिर्फ आठ परसेंट हमारा एक्विप्मेंट जो है वो स्टेट अफ दा आठ है 68% is vintage ये देश की सुरक्षा का सवाल है प्रक्षा मंत्री जी ये छोटी राजनिती आप बाद में कर लिजेगा अभी देश का प्रशन है आपने समिधान की शपत लिए है हिंदुस्तान की सेना ने parliamentary panel को ये भी कहा हमारे पास संसाधनों की कमी है और इतनी घोर कमी है कि हम चाइना के बॉर्डर पे सडकें बनाने के लिए सक्षम नहीं है ये हिंदुस्तान की सेना ने हिंदुस्तान की parliamentary panel से कहा उत्तर दीजिये रक्षा मंत्री जी आपने इस दिशा में क्या कदम उठाए हिंदुस्तान की वीर सेना जो कठिन परिस्थितियों में विशम परिस्थितियों में लोहा लेती है शत्रों से आप उनको संसाधन नहीं दे पा रहे हैं आपने आपको राश्ट्रवादी पार्टी कहते है पूरे देश को आप सर्टिफिकेट बाढ़ते हैं कौन राश्ट द्रोही है कौन राश्ट प्रेमी है और आपने हिंदुस्तान की सेना की ये स्थिति कर दी आप देखिये 2018-19 के बजट जीडीपी का सिर्फ 1.58% आपने दिफेंस को दिया लोएस्ट अलोकेशन सिंस 1962 ये असलियत है इस तथाकतित राश्ट प्रेमी पार्टी की सरकार की आपने किस्सा सुना ये भी रक्षा मंत्री जी माफ कीजेगा आप ही के विभाग से संबंदित हैं नगरोटा में जमू कश्मीर के उप मुख्य मंत्री भारती जन्ता पार्टी के निता हैं स्पीकर भारती जन्ता पार्टी के निता हैं एम्मुनिशन डिपो के बगल में अपनी कोठियां बना रहे हैं कॉलोनी काट रहे हैं सेना उनको पत्र लिखती है कहती है साब ये इल्लीगल है मत करिये तो जवाब आता है सेना राजनीती से प्रेरित है भारतिय सेना जमू कश्मीर में इतने सालों से इतने दशकों से रक्षा कर रही है इस देश की सीमाओं का उसके बगल वाली जमीन पर आप गैर कानूनी कोठी खड़ी कर रहे हैं कॉलोंी काट रहे हैं आप हिंदुस्तान की सबसे बड़ी एक राजनितिक डल नमबर दो की सबसे बड़ी राजनितिक डल के मैं तो पूर्ण नेता है और आप कहते हैं सेना राजनिति खेल रही है आपके साथ ये जो आप 56 इंच की छाती लिए बार बार सेना का दम भरते हैं सेना के साथ राजनिति कर रहे हैं आप और सेना पर आरोप लगाते हैं कि सेना राजनिति से प्रेरित है शरम नहीं आई आई आपको ये बोलते थे क्या उनके खिलाफ इन दोनों नेताओं के खिलाफ कोई कारवाई हुई कारवाई होने की कोई संभावना है अगर है तो कब है क्यों नहीं आपने इनको कारण बताओ नोटिस दिया कम से कम वो तो दे दे थे क्यों नहीं उन्होंने माफी मांगी 48 गंटे हो गए इस टिपणी को भारतिये सेना से माफी मांगे भारतिये जनता से माफी मांगे भारत से माफी मांगे यह सेना का अपमान नहीं है भारत एक एक भारत वासी का अपमान किया है How can you charge the Indian army of playing politics of being politically motivated Isn't this shameless आपके बाकी प्रश्चाचार तो हम बताएंगे लेकिन जो आप सेना के साथ राजनीती करते हैं माफ कीजेगा वो हमें बिलकुल बरदाश्ट नहीं होगा इस देश को बरदाश्ट नहीं होगा हमने आप से कई प्रश्चन पूछे करनाटका में इतना बड़ा एक माइनिंग स्कैम हुआ नौ में से 6 केस CBII के आपने रफा दफा करा दिये क्यों? क्या कुट प्रो को था? किसको अबलाइज कर रहे थे आप करनाटका चुनाव से पहले? क्यों क्लीन चिट देना चाह रहे थे? व्यापम में 70 प्रतिशत CBII के अधिकारियों की ट्रांसफर हो गई जो व्यापम देख रहे हैं 56 से उपर जाने जा चुकी है 76 लाख छात्रों का जीवन बरबाद कर दिया व्यापम ने इस प्रशन का उत्तर रक्षामंत्री जी आप देंगी या आपका कैबिनेट का कोई और कुलीग देगा प्यूश गोएल जी पर आप कुछ बोलना नहीं चाहते जैशा पर आप कुछ बोलना नहीं चाहते 16 लाख प्रतिशवच जिसने अचानक अपपनी बढ़ा दी कंपणी की कीमट उस पर आप कुछ बोलना नहीं चाहते राजिस्तान के मैनियंग स्कैम पर आप कुछ बोलना नहीं चाहते छाटिशगर के पीडेश केम पर आप बोलना नहीं चाहते आप चले हैं प्रश्ण पूछने? Do you have the moral right to even ask anything to anyone? Before responding to any of these important critical questions that face the country, that face your party, that face your government today? आज सत्ता में आप हैं, आज भी आप विपक्ष की तरह नहीं चल सकते कि आप प्रश्ण पूछते चले जाएंगे और उम्मीद करेंगे कि सब हाथ आगे बांध करके आपको जवाब देंगे. आज जवाब देने की बारी आपकी है. चार साल हो गए हैं, जवाब नहीं आ रहा. और रोज नए प्रश्ण पैदा हो रहे हैं. प्रश्ण ऐसे जो एक-एक आम आदमी की जीवन से संबंदित हैं. दलितों के प्रश्ण है, किसानों के प्रश्ण है, बेरोजगारों के प्रश्ण है, उनका आप उत्तर नहीं दे रहे. आपके अपने भ्रष्टाचार के प्रश्ण है, you are mired in corruption from head to toe. Who will answer those questions? और रक्षा मंत्री देश की, सिर्फ और सिर्फ अपनी पार्टी की रक्षा करने ही बाहर आती. देश की रक्षा is not her priority. She is not interested in even talking about the welfare of the army, for providing resources to the army. To uphold the dignity and the respect of the army which is being played and trampled around by her own leaders in Jammu and Kashmir, by the deputy chief minister and by the speaker of Jammu and Kashmir. They belong to the BJP. They are most important leaders of the BJP. This country will not forgive you. India Foundation के मुद्दे आए. साहब जादा शार्या दोवल साहब के मुद्दे आए. जिनके एक और कंपनी, Zeus, I don't know how to pronounce it well, में पार्टनर्स कौन है? Gemini Financial Services जो उन्होंने मर्ज की थी जे उसको. उसके पार्टनर्स के मुद्दे आए. एक Global Blockchain Business Council पाकिस्तान में चलती है. साहब जादा शार्या दोवल के बिजनस पार्टनर्स पाकिस्तान से है. आप तो पाकिस्तान के कलाकार, पाकिस्तान के क्रिकेट खिलारी, इन सब पे आपके पास प्रशन होते हैं. अब हम आपसे पूछ रहे हैं. साहब जादा शार्या दोवल के बिजनस पार्टनर्स पाकिस्तान से हैं. हम आपसे प्रशन पूछना चाहते हैं. इसका उत्तर दीजी आप. रक्षा मंत्री जी आप क्यों चूप है? क्योंकि आप ही सबसे अग्रणी होकर आकर बोलती हैं. हर मुद्दे पर बोलती हैं. अपनी डिफेंस छोड़कर, रक्षा मंत्राले छोड़कर, रफैल छोड़कर, अपने डिपार्टमेंट के डिफेंस डील्स को छोड़कर. आप उत्तर दीजिए इन तमाम प्रश्णों को जो हम बार बार उठा रहे हैं, आज फिर उठा रहे हैं, आज कुछ नए प्रश्ण उठा रहे हैं. इन पर भी आप जवाब दीजिए.